हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी की टीचर और आज हम शुरू करेंगे पाठ पाँच, शब्द और वाक्य। क्या कहता है पाठ? बच्चों, इस पाठ में हम शब्द और वाक्य के बारे में पढ़ेंगे। वाक्य शब्दों के मेल से बनते हैं। काम करने वाले शब्द वाक्यों में क्यों आते हैं? चर्चा कीजिए। शब्द मिलाकर पढ़िए। घ, र, घर, क, ल, म, कलम, त, रा, जू, तराजू, ब, र, त, न, बर्तन। बच्चों, ऊपर दिए गए सभी वर्ण समूह घर, कलम, तराजू व बर्तन शब्द हैं, क्योंकि इनका कोई ना कोई अर्थ है। अब दिए गए वर्ण समूह को पढ़िए। र, घ, रघ, जु, रा, त, जुरात, म, ल, क, मलक, न, र, ब, त, नरबत। बच्चों, रग, मलक, जुरात और नरबत का कोई मतलब नहीं होता, इसलिए ये शब्द नहीं है। वर्णों का ऐसा समूह जिसका अर्थ निकलता है, शब्द कहलाता है। अब इन्हें समझिए और जोर जोर से पढ़िए। क, प, कप, छा, ता, छाता, के, ता, ब, किताब, प, न, घ, ट, पनघट। जिन वर्णों का अर्थ होता है उन्हें शब्द कहा जाता है। वाक्य। बच्चों, जिस तरह वर्णों के सही मेल से शब्द बनते हैं, वैसे ही शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। जैसे, हे आरती रही पढ़, फसल किसान रहा काट है। दोनों वाक्यों में सही शब्दों का प्रयोग होने पर वाक्य सही नहीं है। सही वाक्य है, आरती पढ़ रही है, किसान फसल काट रहा है। शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। अब इन्हें समझिए और जोर जोर से पढ़िए। बच्चे पार्क में खेल रहे हैं, चिड़िया उड़ रही है। वाक्य बनाते समय शब्दों को सही क्रम में रखना जरूरी है। पाठ पढ़कर हमने सीखा, एक, जिन वर्ण समूह का अर्थ होता है उन्हें शब्द कहते हैं। दो, शब्दों के सही मेल से वाक्य बनते हैं। तीन, वाक्य में शब्दों का क्रम सही होना जरूरी है। धन्यवाद बच्चों, अब मिलेंगे हम अगली कक्षा में।